हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। सब अपनी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। सीनियर्स दिखाए जाते हैं जो अपना स्टॉल लगा के बैठे होते हैं, पर अभी तक उनके पास कोई भी नहीं आ रहा होता उनके एक्सपेरिमेंट और research के लिए। तभी वहाँ पर सो चैंग आ जाती है और आकर पहले तो शायो को देखती है जिसकी मच्छरों ने काट काट कर हालत खराब की होती है। अभी कहने लगती है कि एक मिनट में आती हूँ और एक जगह अपने स्टॉल का बैनर लेकर खड़ी हो जाती है। सब लोगों को अपनी तरफ खींचने लगते हो, कहने लगती है कि आपके बच्चे भी इससे बहुत कुछ सीख सकते हैं और आप लोग भी इससे बहुत कुछ सीख सकते हो, तो आप लोगों को भी हमारे इस एक्सपेरिमेंट में हमारा साथ देना होगा। इन सब बातों पर ऑडियंस को बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा होता। वो कहने लगते हैं कि हमें नहीं लगता कि तुम लोग इसी यूनिवर्सिटी से पढ़े हो, तो उन सबको मजबूरी में अपना आईडी कार्ड दिखाना पड़ता है कि हम सच में इसी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं। वो सब देखने के बाद वो लोग यकीन तो कर लेते हैं, पर फिर भी अभी तक वो उनके एक्सपेरिमेंट में उनका साथ देने के लिए नहीं मारे होते। तभी वहाँ पर वांग आ जाता है। वांग भी आकर सो चैंग की हेल्प करने लगता है और इस सब से लोग तो मान जाते हैं। साथ ही साथ सो चैंग अपने सीनियर के बारे में बताती है, शायो जो 22 इयर्स का हो गया है और इसने डॉक्टर के 5 इयर्स भी कंप्लीट कर लिए। ये सुनकर तो लोग शायो के लिए क्लैप करने लगते हैं। और फिर सोचैंग अपनी बाइक पे दिखाई जाते हैं जो शायो को लेकर जाने लगते हैं। तभी वहाँ पर वांग आकर उसकी बाइक पे बैठ जाता है, कहने लगता है कि मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा, पर सोचैंग उसको ये कहकर वहाँ से उतार देती है कि देखो शायो के फेस की तरफ वो कितना बीमार लग रहा है। और फिर शायो उसके साथ बैठकर जाने लगता है और वांग को तो शायो पर थोड़ा थोड़ा शक होने लगता है। उसको लग रहा होता है कि वही स्कूल का क्लासमेट है हमारा जो पेंग पेंग जो स्कूल छोड़कर चला गया था। और सोचैंग शायो के साथ दिखाई जाती है जो उसके फेस में मेडिसिन लगा रही होती है जहाँ पर उसको मच्छरों ने काट लिया था। शायो तो उसको इस तरह अपनी केयर करते देखकर खुश हो रहा होता है। तभी वहाँ पर वांग आ जाता है। वो तो इस बात को कंफर्म करने के लिए आया था कि ये जो पेन पेन है या नहीं है, तो वो उसकी नापसंदीदा चीजें बताने लगता है ऑर्डर करने के लिए। पर उन सब पर शायो कहने लगता है कि ये मुझे अच्छी नहीं लगती, ये भी मुझे अच्छी नहीं लगती, जिस पर तो अब वांग को बिल्कुल यकीन हो चुका था। और जब उससे उसका फेवरेट चिकन पूछता है तो वो भी वही वाला बताता है जो सु पेन पेन को पसंद था। और हमें सीनियर शीशी दिखाई जाती है जिसको अपने पास गुचैन की कमी फील हो रही होती है उसके जाने के बाद, और अपनी लैब में होता है। तभी गुचैन उसको लैब के बाहर से देखने लगता है और शीशी जो अंदर अपने एक्सपेरिमेंट को एंजॉय करते हुए डांस करते हुए कर रही होती है। और फिर वांग दिखाया जाता है जो शीशी की बाइक को लेकर खड़ा होता है और कह रहा होता है कि शीशी आज मैंने बाइक चलानी और तुम मेरे साथ बैठोगी। पर शायो भी आगे से वैसा था, उसने पहले से ही कार मंगवा ली थी और अपने साथ सुचैंग को लेकर वहाँ से चला जाता है। और गुचैन दिखाया जाता है जो उसी जगह पर खाने के लिए आता है जहाँ पर वो एक दफा शीशी को लेकर आया था। और वहाँ पर खाना ऑर्डर करवाने के बाद जैसे शीशी को यहाँ आते हुए देखता है तो वहाँ से चला जाता है। जब शीशी आती है तो शॉ वाला आकर उसको वही वाला ऑर्डर देने लगता है जो गुचैन ने करवाया था। पर शीशी मना करने लगती है कि अभी तो मैंने ऑर्डर ही नहीं दिया। तो बताने लगता है कि गुचैन आया था तो उसने ही ऑर्डर करवाया था, पता नहीं अब वो कहाँ चला गया है। और सुचैंग और शायो दिखाए जाते हैं जो दोनों टैक्सी से घर जा रहे होते हैं। दोनों को इस तरह एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करके काफी अच्छा लग रहा होता है। और सीनियर शीशी उस खाने को ले तो आती है पर गुचैन के घर के पास आकर उसके घर को नॉक करने लगती है पर नहीं करती और उसके लिए जो एक पैक होता है वो उसके डोर पर ही लटका देती है। और शायो दिखाया जाता है तो सुचैंग को हॉस्टल तक छोड़ने के लिए आता है।
सो चैंग अपने हॉस्टल में जाने लगती है, पर शायो उसको रोक लेता है, कहने लगता है कि मैं तुम्हें कल एक जगह पर लेकर जाना चाहता हूँ, तुम एक्सपेरिमेंट के बाद मेरे साथ चलना, मैंने तुम्हें फायरवर्क्स दिखाने हैं। जिस पर सोचैंग मान जाती है। और फिर से जब सोचैंग जाने लगती है तो शायो उसे रोककर उसके पास जाकर उसको हग करने लगता है, पर आगे से सोचैंग भी उसको हग करने लगते है। इस तरह दोनों का ही हग नहीं होता। और फिर शायो उसके सर पर हाथ रख के कहता है कि कल मैं तुम्हारा वेट करूंगा। और सोचैंग ये सुनने के बाद जल्दी से हॉस्टल में भाग जाती है। और शायो जब अपने रूम में बैठा होता है तो वो सोच रहा होता है कि क्या वांग को मेरे बारे में पता तो नहीं लग गया, नहीं नहीं वो इतना भी अक्लमंद नहीं है कि उसको मेरे बारे में पता लग जाए। और फिर सुबह में शायो दिखाया जाता है जो मिरर के आगे खड़े होकर प्रैक्टिस कर रहा होता है कि किस तरह मैंने जाकर सोचैंग को अपना लव कन्फेस करना है। और ये बातें सीनियर भी पीछे से सुन लेता है, उसको तंग करने लगता है कि ये नेकलेस तुमने सोचैंग को देना है ना। और सोचैंग लैब में दिखाई जाती है जहाँ पर कुछ लोग उनकी लैब में आ चुके थे उनसे एक्सपेरिमेंट करवाने के लिए। एक को जब सोचैंग ले जाती है तो शायो उसके पास आता है और सोचैंग को देखकर याद आता है कि इससे तो मैंने बात करने के लिए जाना है बाद में, तो उसे कहने लगती है कि मैं इसके बाद आती हूँ। ये सुनकर जब शायो चला जाता है तो उससे मिलने के लिए वांग आता है। वांग आकर कहने लगता है कि शायो तुम्हें देखकर मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि मैंने पहले तुम्हें देखा हुआ है, क्या तुम स्कूल में मेरे क्लासमेट तो नहीं थे? शायो तो उसकी बातों पर साफ मना कर देता है, कहने लगता है कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि तुम क्या बात कर रहे हो। और फिर वांग जब वहाँ से उठकर एक रूम में चला जाता है तो शायो भी उसके पीछे पीछे उस रूम में जाता है और वांग को आवाजें दे रहा होता है जो उसको नजर नहीं आ रहा होता। तभी पीछे से वांग उसके ऊपर एक फेक स्नेक फेंकता है जिसे देखकर शायो काफी डर जाता है। ये देखकर वांग भी उसको सीधा कह देता है कि जो पेन पेन मुझे पता है ये तुम ही हो, क्योंकि अभी तक तुम इन चीजों से डरते हो, बचपन से डरते आए हो। और सोचैंग के पास गुचैन आता है, उसको आकर बताने लगता है कि शीशी को मैंने अपना लव कन्फेस कर दिया था पर उसने मुझे सीधा ना कर दिया, मैं क्या करूं? सोचैंग उसको काफी बातें उसके बारे में बताने लगती है कि अगर उसने ना किया ना उसके नाम में भी तुम्हारे लिए हाँ होगी, तो इसलिए सीनियर का पीछा मत छोड़ना। और गुचैन के पास से शायो से मिलने के लिए चली जाती है। जैसे ही वहाँ पर पहुँचती है तो देखती है कि वांग और शायो दोनों आपस में लड़ रहे होते हैं। जैसे ही वो दोनों इसे देखते हैं तो आपस में इस तरह कर लेते हैं कि इनसे अच्छा कोई दोस्त है ही नहीं, और कहने लगते हैं कि हम तो Thai फाइट करना सीख रहे थे। उनकी ये बातें सुनकर तो सोचैंग को बिल्कुल समझ नहीं आ रहा होता कि ये कहना क्या चाह रहे हैं और कर क्या रहे हैं। और फिर अपनी दोस्त को एक ऑर्डर में बैठकर बताने लगती है कि मुझे लगता है वांग और शायो मुझसे कुछ ना कुछ छुपा रहे हैं, पहले जब मैं गई तो फाइट कर रहे थे और फिर उनके दरमियान इतनी अच्छी दोस्ती हो गई। उसकी बातें सुनकर उसकी फ्रेंड कहने लगती है कि मुझे तो लगता है कि उन दोनों को तुम पर क्रश है। इतने में वहाँ पर वांग आ जाता है। वांग को सोचैंग अपने पास क्लोज लाकर कहने लगती है कि क्या तुम्हें मुझ पर क्रश है? ये सुनकर वांग आगे से हाँ कह देता है। फिर कहने लगता है कि मोबाइल को ऑन करके सेल्फी निकाल कर देखो। और जैसे ही सोचैंग अपने फेस को देख रही होती है सेल्फी में तो वांग उस पर हंसने लगता है, कहने लगता है कि तुम इतनी बुरी दिखते हो, तुम्हें कौन लाइक कर सकता है और मैं तो कभी भी नहीं तुम्हें लाइक करता। और फिर सोचैंग और वांग दोनों जा रहे होते हैं तो तभी वांग बातों बातों में जू पेन पेन का नेम लेता है, जिसे सुनकर सोचैंग काफी सैड हो जाती है। और जब सोचैंग घर पर आती है तो उसकी ड्राइंग को देखकर उसे सिर्फ जो पेन पेन याद आ रहा होता है। और यहाँ शायो जब सोया होता है तो उसको वहाँ का मैसेज आता है, कहने लगता है कि क्या तुमने सोचैंग को अपना लव कन्फेस करना या नहीं करना, या मैं उसे बता दूं कि तुम जो पेन पेन हो। और फिर हमें गुचैन दिखाया जाता है जो शीशी से मिलने के लिए बस स्टॉप पर आया होता है और जैसे ही शीशी बस में जाने लगती है तो उसे रोक कर कहने लगती है कि मैंने तुम्हें ना कुछ दिखाना है तो मेरे साथ चलो, पर शीशी उसे मना करने लगती है। पर गुचैन उसको पकड़ कर अपने साथ लेकर जाने लगता है और डॉग के पास लेकर आता है। तो शीशी उसका डॉग हाउस देखकर कहने लगती है कि थैंक्स तुमने इसके लिए डॉग हाउस बनाया। तो गुचैन कहने लगता है कि मैंने तुम्हें ये दिखाने के लिए नहीं बल्कि तुम्हें ये बताने के लिए यहाँ पर लाया हूँ कि मैं तुम्हें पहले से जानता हूँ। और हमें फ्लैशबैक में दिखाया जाता है जब वो घर लेने के लिए बिल्डिंग देखने के लिए आया होता है तभी वो वहाँ पर शीशी को इस डॉग के साथ खेलते हुए देखता है और कहने लगता है कि तब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था और उसके बाद मैंने तब देखा जब तुमने सोचैंग की हेल्प की थी उसका बैग वापस लाने में। तो शीशी कहने लगती है कि तुम कहना क्या चाहते हो, साफ साफ कहो। तो गुचैन कहने लगता है कि तुम कूल हो, बहुत ज्यादा कूल हो और बहुत कमाल हो। शीशी कहने लगती है कि ये बात मुझे भी पता है, अगर और कुछ कहना तो कहो वरना मैं यहाँ से जा रही हूँ। ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। और हमें सोचैंग की फ्रेंड दिखाई जाती है जिसके पास टीचर कुछ पेपर्स देकर जाती है कि तुम लिस्ट में नंबर लगा दो। तभी उन पेपर्स में वो सोचैंग के नंबर देखती है। उसको सोचैंग के नंबर देखकर बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि उसके इतने अच्छे नंबर कैसे आ सकते हैं। और क्लास में भी जब पेपर डिस्ट्रीब्यूट होते हैं तो सोचैंग अपने नंबर देखने के बाद बहुत खुश हो रही होती है, पर उसकी फ्रेंड को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा होता। और शायो दिखाया जाता है जो कैफे में खाना लेने के लिए आया होता है, तभी वहाँ पर वांग आके कहने लगता है कि जो इसने ऑर्डर किया वो मैं भी ऑर्डर करूंगा और पैसे ये देगा। शायो जब पैसे नहीं दे रहा होता तो वांग कहने लगता है कि ठीक है मैं सोचैंग को जाकर बता देता हूँ तुम्हारी सच्चाई। इस बात पर शायो उसकी पेमेंट कर देता है और वांग इसी तरह शायो को बहुत अच्छे से फायदा ले रहा होता है और बाइक लेकर जैसे ही सोचैंग के आगे से गुजरते हैं तो रुक कर भी शायो उसको वहाँ से ले जाता है। और सोचैंग को तो समझ ही नहीं आ रहा होता कि ये कर क्या रहे हैं। और सोचैंग दोबारा से जब अपना लैब में काम कर रही होती तभी वहाँ पर एक बच्चा होता है सीनियर, उस बच्चे के बारे में सोचैंग से कहने लगता है कि ये बिल्कुल ना शायो जैसा है। शायो ने जब अपने बचपन की पिक दिखाई थी ना तो शायो भी ऐसा ही लगता था। तो सोचैंग को दोबारा से उस बच्चे को देखकर जो पेन पर याद आने लगता है। और फिर जब अंदर से एक चीज लेने के लिए जाती है तो वहाँ पर फेक स्नेक पड़ा होता है। सीनियर से पूछने लगती है कि ये लैब में क्या कर रहा है, तो सीनियर कहने लगता है कि वांग कह रहा था शायो ऐसी चीजों से बहुत डरता है, वो बता रहा था कि वो उसके साथ एलिमेंट्री स्कूल में भी पढ़ा हुआ है। सीनियर की ये सब बातें सुनने के बाद तो सोचैंग को सब समझ आ जाता है कि वो शायो नहीं बल्कि जू पेन पेन है। और फिर सीनियर से पूछने के बाद शायो से मिलने के लिए जाने लगते है। उसको रास्ते में सारी उसकी बातें याद आ रही होती हैं और वो अपनी मेमोरी से भी जो जू पेन पेन को ब्लर कर चुकी थी अब दोबारा से अपनी मेमोरीज में ले आती है। और शायो के पास पहुंचकर शायो को पहले बुलाती है और कहने लगती है कि तुम जू पेन पेन हो ना, ये कहकर वहाँ से जाने लगती है। शायो उसे रोक लेता है और सोचैंग कहने लगते हैं कि तुम मुझे गुड बाय कहे कैसे जा सकते हो। तो शायो कहने लगता है कि तुमने कहा था कि मैं अपना एक ही फ्रेंड बनाऊंगी, पर अपना एक दूसरा फ्रेंड कैसे बना लिया, उसके साथ तुमने आइसक्रीम भी शेयर की, यहाँ तक कि वो कलर स्टिक भी शेयर की। तो सोचैंग उसको बताने लगते हैं कि वो मैं नहीं लेकर आई थी, वो खुद ही वांग लेकर आया था और उसने मुझे दी थी ना कि मैंने उसे दी थी।
तुम एक बार मुझसे आके पूछ तो लेते कि मैं दोस्त किसको मानती हूँ। और सोचैंग ये सब बातें करने के बाद वहाँ से चली जाती है। और सोचैंग के जाने के बाद शायो को फील हो रहा होता है कि मैंने उसके साथ क्या किया बचपन में। और फिर शायो और बाकी सब सीनियर्स अपना पेपर सबमिट करवा कर काफी खुश हो रहे होते हैं। और दूसरी तरफ सोचैंग वांग को भी नहीं बुला रही होती क्योंकि उसने उसको उस बात का नहीं बताया था जबकि उसको पता था। और वांग को ये बात सोचैंग की फ्रेंड से पता लगती है कि उसको जू पेन पेन का पता लग चुका है। और सोचैंग जब लैब में आते हैं तो सब सीनियर्स उसको कहते हैं कि हम भाई घूमने के लिए जा रहे हैं तो तुम भी साथ चलना। पर सोचैंग मना कर देती है और आगे से जाकर जब शायो से उसका सामना होता है तो उसको भी इग्नोर करती है। और शायो ने जो ऑर्डर करवाया था वो ऑर्डर आ चुका था। उस ऑर्डर में उसे सोचैंग के लिए आइसक्रीम और फ्राइज मंगवाए थे जो लाकर सोचैंग को देता है। और सोचैंग को उसे देखकर याद आ रहा होता है कि मतलब इसको अभी तक याद है कि मैं फ्राइज के साथ आइसक्रीम खाती हूँ। और फिर वो सब सीनियर पिक बनाने लगते हैं जिसमें सोचैंग और शायो भी स्माइल करके पिक बनवाते हैं। और सोचैंग जब काम करने के बाद बाहर आती है तो वांग उससे मिलने के लिए आया होता है, पर सोचैंग उसको बुला नहीं होती और वहाँ से जाने लगती है। वांग उसको पकड़ने के चक्करों में उसके बाल ही खींच लेता है। इस बात पर सोचैंग से उसको काफी मार पड़ती है, पर सोचैंग का मूड थोड़ा ठीक भी हो जाता है। फिर वो दोनों एक जगह पर खाने के लिए आए होते हैं। वांग उसे कहने लगता है कि तुम मुझसे नाराज तो नहीं हो, मुझे लगा था जब तुम्हें जो पेन पेन का पता लगेगा तुम और भी सैड हो जाओगी और उसको तुम कभी भी एक्सेप्ट नहीं करोगी। तुम अगर मुझे मारना चाहती हो ना तो प्लीज मुझे मार सकती हो, मैं तुम्हें मना नहीं करूंगा। और जब वांग के पास से वहाँ से जाने लगती है तो फिर से उसका सामना शायो से होता है, पर शायो के साइड से होकर वहाँ से गुजर जाती है। शायो उसके जाने के बाद अपना सर पकड़ कर बैठ जाता है और यहीं पर हमारे ये पार्ट भी खत्म हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।